दोस्तों, जैसे सर्दी आती है आपकी हथेलियां फटना शुरू हो जाती है, आपकी उंगलियों में क्रैक्स आ जाते हैं, उसके साथ साथ आपकी जो एड़ियाँ होती है एड़ियों में भी दरारें आ जाती है, एड़ियाँ फट जाती है, जिससे आपको चलने फिरने में आपको परेशानी होती है, आपको उसमें दर्द होता है, आपको उसमें से कभी कभी जब क्रैक्स ज़्यादा गहरे हो जाते हैं तो आपको उसमें खून भी आना शुरू हो जाता है, आपको अपनी रूटीन जो डेली रूटीन होते हैं वो काम करने में आपको परेशानी आना शुरू हो जाती है। आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा कि आखिर जो आपकी हथेलियाँ या आपकी जो एड़ियाँ होती है वो फट जाती है तो ऐसे कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से ऐसा होता है कि आपकी एड़ियाँ फट जाती है या हथेलियों में क्रैक्स आ जाती है, दरारें आ जाती है, और इसका होम्योपैथी में क्या बेस्ट ट्रीटमेंट अवेलेबल है कि आप इसको समय रहते आप इसको ठीक कर सकें। मैं Dr Kuldeep Jangid एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel doctor Kuldeep Jangid homeopathy में हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं जोधपुर में होम्योपैथी कंसल्टेंट हूं, आप चाहें तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, कई दफ़ा आप देखते हैं कि जैसे ही विंटर सीजन आती है तो आपके उसके साथ साथ ही आपकी हथेलियों में और आपके पैरों की एड़ियों में आपको क्रैक्स और दरारें आना शुरू हो जाती है। कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि कुछ लोगों की लंबे समय से, चाहे वो सर्दियां हैं चाहे नहीं, उनकी एड़ियाँ हमेशा उनकी दरारें रहती है, उसमें एड़ियाँ हमेशा फटी हुई रहती है। उसके साथ साथ उनके हाथों में भी काफ़ी ड्राइनेस रहती है, हाथों में भी उनके काफ़ी क्रैक्स होते हैं और जिसमें से उनको काफ़ी ब्लीडिंग आना शुरू हो जाती है, कभी उस उनमें काफ़ी दर्द भी होता है। दोस्तों, इसको समय रहते आपको ठीक करना होता है, क्योंकि जब कभी भी यह जो दरारें होती है अगर ये ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाती है या जब ये क्रैक्स जो होते हैं ये काफ़ी गहरे हो जाते हैं तो आपको इसके लिए इसको ठीक करना आपके लिए मुश्किल भरा काम हो जाता है और आप इससे लाइफ लॉन्ग आपको ताउम्र आपको इससे परेशान होना पड़ता है। आप अपने रूटीन के जो डेली रूटीन के जो काम कामकाज होते हैं उसको करने में भी आपको परेशानी आती है। दोस्तों, अब अगर हम सबसे पहले हम बात करें कि ऐसे कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है, तो इसमें जो सबसे पहला जो सबसे मुख्य कारण होता है वो होता है विंटर सीजन। विंटर सीजन में अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि लोगों की हथेलियां में क्रैक्स आ जाती है, उनकी स्किन निकलना शुरू हो जाती है, उसमें दरारें पड़ जाती है और उसके साथ साथ जो उनकी एड़ियाँ होती है एड़ियों में भी काफ़ी गहरी गहरी दरारें आ जाती है, एड़ियाँ फट जाती है, रूखी और बेजान हो जाती है। दोस्तों, दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है आपका जो शरीर होता है, उस शरीर का सारा जो वजन आता है आपके पैरों पर आता है और पैरों में जो एड़ियाँ होती है, एड़ियों की जो स्किन होती है वो काफ़ी ड्राई होती है और काफ़ी वो मोटी होती है और इसकी वजह से जैसे वो ड्राई होती है और जब वो मोटी होती है, जब आप खड़े होते हैं, क्योंकि आपको आपका सारा वजन पैरों पे आता है, तो खड़े होने पर उसमें जो एड़ियाँ होती है उस एड़ियों के साइड में से उसमें क्रैक्स और दरारें आना शुरू हो जाती है। अक्सर ये प्रॉब्लम देखी जाती है जो फीमेल्स होती है उन फीमेल्स को काफ़ी लंबे समय तक किचन में खड़े होकर काम करना पड़ता है, या वो लोग जो कि पैदल ज़्यादा चलने का काम होता है उनका जो, और उसके साथ साथ कुछ लोगों को जिनको कि स्लीपर्स या चप्पल पहनने की आदत नहीं होती है, नंगे पैर वो फर्श पे घूमते हैं, तो उन लोगों में भी उनको एड़ियाँ जो होती है वो काफ़ी उनको फट जाती है और उनको उसमें काफ़ी दिक्कत आती है। यह इसके कुछ बेसिक मुख्य मुख्य कारण होते हैं। इसके अलावा अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि जिन लोगों को स्किन की कोई डिजीज़ है, जैसे कि उनको अगर सोराइसिस है तो सोराइसिस के कारण भी उनकी हथेलियां फट सकती है, हथेलियों में दरारें और क्रैक्स आ जाती है, उनकी एड़ियां फट सकती है। इसके अलावा अगर उनको कोई आ, उनको फंगल इन्फेक्शन हो रखा है उनकी एड़ियों में, तो उसकी वजह से भी उनको एड़ियों में काफ़ी दरारें आ जाती है, उनको काफ़ी क्रैक्स आ जाती है।
अगर आपका वजन ज़्यादा है, आप अगर ओबेज हैं तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। आपकी जैसे जैसे एज बढ़ती है आपकी स्किन में ड्राइनेस आना शुरू हो जाती है, तो उसके कारण भी आपकी हथेलियों में, आपकी एड़ियों में क्रैक्स और दरारें आ सकती है। इसके अलावा जो एक और बड़ा कारण होता है वो होता है आपके जूतों का अगर आकार सही नहीं है, आपके अगर जूतों का जो सोल होता है, जूतों का जो तलवा होता है वो तलवा सही नहीं है, वो थोड़ा सा हार्ड है, तो उसकी वजह से भी आपकी एड़ियों में आपको दरारें और क्रैक्स आ सकती है। यह इसके कुछ बेसिकली मुख्य मुख्य कारण पाए जाते हैं जिसकी वजह से आपकी हथेलियों में दरारें आ जाती है, आपके पैरों के जो एड़ियाँ होती है वो फट जाती है। दोस्तों अगर आपके इस तरह की समस्या है, आपको उससे जूझना पड़ रहा है, आपको परेशानी आ रही है, तो आपको मैं कहूँगा कुछ सजेशन दूंगा। एक तो आपको जो काम करना है वो होता है, आप हमेशा अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है तो आप अपने हथेलियों में, आप अपनी एड़ियों में मॉइस्चराइजर का यूज़ करें, नंगे पैर नहीं घूमें, सॉफ्ट स्लीपर का आप यूज़ करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। जिस तरह से आप अपने शरीर की बाकी त्वचा का ध्यान रखते हैं, अपने फेस का ध्यान रखते हैं, ख्याल रखते हैं, उसी तरह से आप अपने एड़ियों का और हथेलियों का भी पूरा ख्याल रखें। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसकी कुछ ट्रीटमेंट पार्ट की, कुछ होम्योपैथी मेडिसिन की। अगर आपके साथ में भी ये हो रहा है, चाहे वो सीजन के साथ में आपको एड़ियाँ या हथेलियाँ फट जाती है, या आपको पूरे साल ही आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम रहता है कि आपकी हथेलियाँ फटी हुई रहती है या एड़ियाँ फटी हुई रहती है, उसमें क्रैक्स और दरारें आ जाती है, तो इसमें होम्योपैथी बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन अवेलेबल है जो जो अगर आप समय रहते आप लेते हैं तो आप अपनी दरारों को भर सकते हैं। क्योंकि अगर ये डिजीज़ में अगर आप लापरवाही करते हैं, अगर दरारें बहुत ज़्यादा गहरी हो जाती है, उसमें आपको ज़्यादा तकलीफ होना शुरू हो जाती है, तो इसको क्रैक बहुत ज़्यादा गहरे क्रैक जो होने पर इसको भरने में आपको परेशानी आ सकती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसकी कुछ होम्योपैथी मेडिसिन्स की। दोस्तों अगर आपके साथ में भी ये प्रॉब्लम आ रही है, चाहे आपको पूरे साल आपकी स्किन फटी हुई रहती है, हथेलियां फटी हुई रहती है, या एड़ियों में क्रैक्स रहते हैं, या आपको विंटर सीजन में आपको ऐसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, तो इसके लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी अच्छी मेडिसिन अवेलेबल होती है। दोस्तों समय रहते आप अपने होम्योपैथी ट्रीटमेंट द्वारा अगर आप इसको ट्रीट करते हैं तो आप इसको बड़ी जल्दी आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। क्योंकि जब एड़ियों में या आपकी हथेलियों में क्रैक्स जब ज़्यादा गहरे हो जाते हैं, जब ये बीमारी ज़्यादा पुरानी हो जाती है, तो इसको भरना थोड़ा सा मुश्किल भरा काम हो जाता है। दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं इसकी कुछ मुख्य मुख्य होम्योपैथी मेडिसिन की। दोस्तों इसमें जो सबसे पहली और जो सबसे मुख्य मेडिसिन है जो कि आपको काम में लेनी है वो है इसमें petroleum thirty. Petroleum thirty इसकी बहुत अच्छी दवा है। petroleum thirty और अक्सर देखा जाता है कि आपको जब विंटर सीजन होती है उसमें आपको स्किन में ड्राइनेस बढ़ जाती है और ड्राइनेस की वजह से आपको ये क्रैक्स वगैरह, दरारें वगैरह आना शुरू हो जाती है। तो ऐसी दरारों में petroleum thirty बहुत अच्छा काम करती है। petroleum thirty को लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार, सुबह, दोपहर और शाम। नेक्स्ट एक और जो मेडिसिन है जो कि इसमें बहुत अच्छा काम करती है वो है sarsaparilla thirty. sarsaparilla thirty भी अगर आपकी स्किन में दरारें और क्रैक्स आ जाती है उसमें बहुत अच्छा काम करती है। और sarsaparilla thirty को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। एक और जो मेडिसिन है दोस्तों जो कि इसमें बहुत अच्छी रिजल्ट देती है वो है calcarea fluor six X. Calcarea fluor six X को इसमें लेने का तरीका होता है चार चार गोली दिन में तीन बार डायरेक्ट टंग पर। आपको अगर स्किन ड्राई है और उसके साथ उसमें आपको क्रैक्स आ गई है, आपको दरारें आ गई है, आपकी स्किन फट जाती है, चाहे वो एड़ियों की हो चाहे वो हथेलियों की हो, तो उसके लिए calcarea fluor मैं कहूँगा बहुत अच्छा काम करती है, उसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसको लेने से आपको बहुत अच्छे फ़ायदे मिलेंगे, इसलिए calcarea fluor भी इसमें आप ले सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन है petroleum cream. जिस तरह से petroleum thirty आप काम में लेते हैं उसके क्रैक्स में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, उसी तरह से लोकली अगर आपकी एड़ियाँ या आपकी हथेलियाँ फट जाती है तो उसमें अगर आप petroleum cream अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। दोस्तों यह इसकी कुछ मुख्य मुख्य होम्योपैथी मेडिसिन है जो कि अगर आप लेते हैं तो उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं आपको दोस्तों। लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन है जिसको कि आपके सिम्टम वाइज आपके और कोई इंडिकेशन उसके अकॉर्डिंग आपको दी जाती है। इसलिए आप कोई भी मेडिसिन लें हमेशा अपने चिकित्सक की सलाह अनुसार लें तो बेहतर रहेगा, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दोस्तों ये एक छोटी सी जानकारी थी, आपकी अगर एड़ियाँ फट जाती है या आपकी हथेलियाँ फट जाती है, उसमें दरारें आ जाती है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ जो जानकारी शेयर की आपको ये पसंद आई और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं जैसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। Thank you.